बेलकम बेक तो माई चैनल आधार ब्रेंज सेंटर मैं कविता सिंग इस्पेसल एजुकेटर आज फिर मैं एक आपके सामने टॉपिक लेके आई हूं मुझे किसी पेरेंस ने कमेंट किया था कि मैं बच्चों को हम बढ़ माला कैसे सिखाएं तो मैं आप सभी को बताओंगी कि हमें स्टार्टिंग में बच्चे को बढ़ माला कैसे सिखाना होता है बच्चा कैसे सीखते हैं एक तो होता है कि बच्चा एक बात रट लेता है जो हमें बच्चे को रटाना बिलकुल भी नहीं है और बच्चे को हमें इस तरीके से सिखाना है कि बच्चे को समझ में आए ह पहले दो दो अगर बच्च बिलकुल कुछ नहीं जानता है तो हमें दो दो सब्द लेने चोटा और बड़ा वो अगर किलियर हो जाता है तो हमें उसके बाद छोटी बड़ी फिर हम चारों को एक साथ रखेंगे फिर उससे पूछेंगे कि हमें छोटा उठा के दो चोटी ही इस तरीके से कराना है तो मैं आज आप सभी को बताऊंगे कि हमें बड़माला बच्चे को कैसे सिखाना है हमें बड़माला सिखाने के लिए सबसे पहले प्लेसकार का ही उच करना है बड़माला सिखाएंगे तो तो मैंने फ्लेसकार लिए हुए सबसे पहले हमें बच्चे को पिक्चर समय देखाना कि पिक्चर को देखेगा बच्चा तो समझेगा ही आ आ इधर देखो आ अनार आ इधर देखो आ अनार इसके बाद सेके लिए आ आ आ आम आम आ इधर इमली इमली इधर इक एक ओ उल्लू उल्लू हमें पिक्चर भी तिखानी है स्टार्टिंग में बच्चे को ताकि बच्चा अच्छे से बच्चे से बच्छे जल्दी सीखते हैं अन अ चाओ अच्छा मुझे चोठीटा तो चोठीटीवी बच्चर नियास-tidyodho मैं च्छाद में मैह को किरो आख ड़न कि यह प्रैक्टिस हम एधर कम एक अप्ते तक कराने एक एक अप्ते तक बच्चा अच्छे से करेंगे उसके बाद बच्चा सीखेंगे अगर बच्चे को अच्छे से बादा से आजाता है तो फिर अमने उसके बाहरा बिलकूल भी नहीं दिखानी है और लिए अख़ाना है ऑप यह कहा आ है आ हम बीच बीच में से उठा के बच्चे से पूछेंगे ताके बच्चा एक लाइन से जो रट लेता है वो रटे नहीं बिल्कुल भी कौन से बड़ी उसकी बाद उी फोनशा हूऊ है छोटा उ ओ लिया हम बच्चेember डिखाना है ना piece दिखाने कि अट्षरी बच्चरन से करोगे बच्चा वह चीजा अच्छ्छेस रीश रहे से जाएगा उसके sauce हम因faat काम करना इस तरीके heel बैशि को करना हैं बच्कों जिखाना है और आप सबी को कोई भी प्रावलम हो तो आप मूं सकते हों कमेंट कर सकते हो अगर वीडियो अच्छा को लाइक करें हमारी चेनल को सबस्राइब करें मिलती हूं एक में आ यया